तो आज मैं तिल की पापड़ी का वीडियो डालने वाली हूँ तो मकर संत्राथी की उफ्लक्ष हैं आप लोग चिल की पापड़ी का वीडियो देखे यह देखे जैसे मार्केट में मिलती है स्टेंड उसी प्रकार से मैंने बनाई हूँ तो देखिए मेरे इतनी सारी पायपड़ी बनी हुई है पास में लानो बीटह यह देखो ये घर पर हम बहुत ही आसान तरीके से बनाए हुए है मैं पूरे पापड़ी का ब्रूय देखाने वाली हूँ और इसमें मैं एक बड़ी पापड़ी भी बनाए है तिल की पापड़ी के लिए हम आधा किलो गुड़ लिए हैं और एक किलो तिल लिए हैं तिल को एक कड़ाही में भून लेना है अब गुड़ में आधा ग्लास पानी डाल कर दस मिनिट पकाना है और पकने की बाद इस तरह चेक करके देखना है पुड़ हमारा तैयार हो गया है तिल की पापड़ी बनाने के लिए हम मिक्स कर लेंगे अब हाथ में पानी लगाना है और पापड़ी के डो को चेक करके देखना है और एक छोटी वाली पॉली थिन लेंगे और उसमें हम डू बनाकर डालेंगे और पापड़ी बनाने के लिए पिन अप करेंगे पिनप करने के बाद एक बेलन की सहाथा से हम पापड़ी को बेल लेंगे इस तरह से हमारी पापड़ी बन कर तयार हो जाती है अब हम बड़ी पॉली थिन लेंगे बड़ी पापड़ी बनाने के लिए और बड़ी पॉली थिन को भी हम पिन अप कर लेंगे छोटी पॉली थिन में भी पिन अप कर लेंगे अलग अलग प्रकार से हम बना रहे हैं देखें दोस्तों इस तरह से बड़ी वाली पापड़ी को भी बेल लाएंगे और छोटी पापड़ी को भी बेल लाएंगे इस तरह से हम पापड़ी का बिजनिस का आइडिया दिखा रहे हैं दोस्तों घर पर सभी सदस मिलकर इस काम को कर सकते हैं यह अलग-अलग पॉलिथिन की साइज लेकर हम पापड़ी बना सकते हैं घर में अपने सदस्यों की हेल्प लेकर और घर से ही हम बिजनिस कर सकते हैं अभी बार-बार लोकडाउन हो रहा है तो लोगों को काम की बहुत ज़्यादा जरूरत है तो इस तरह से घर बैठे काम करके अपने बिजनिस को आगे बढ़ा सकते हैं गुड़ से बनी चिक्की कभी नुस्कान भी नहीं करती है मार्किट में संपर करके घर से ही सप्लाई कर सकते हैं अब मैं एक पापड़ी को तोड़ कर दिखाती हूँ जैसे मार्केट की पापड़ी रहती है ना कि बहुत ही ट्रैस्टी बाली है देखा दोस्तों कि हमारी पापड़ी कितने अच्छे से बनी है आप लोग भी घर पे बना सकते हैं जिलको अगर बिजनिस करना है तो इस प्रकार से पन्नी में भर करके और बेलना है और इसका हम बिजनिस भी घर बना भी कर सकते हैं तो कितने अच्छे से बना है आप लोगोंने दीखा नमस्कार दोस्तों